भारत में कई चमतकारिक और रहस्में मंदिर है जिसमें दक्षिन भारत में स्थिद भागवान तिरुपती बाला जी का मंदिर भागवान तिरुपती बाला जी का चमतकारिक और रहस्में मंदिर भारत समय पूरी दुनिया में प्रसीद है यह मंदिर भारती वास्तु कला और शिपकला का उत्कृष्ट उधा रहना है तिरुपतिबाला जी मंदिर भगवान विश्णु को समर्पित है यह मंदिर आंद्रप्रदेश के चितूर जिले में तीरुम अला परवत पर स्थित है और यह भारत मुकृतिर स्थलों में से एक एक है तेरुपतिबाला जी मंदिर क की पहाडियों पर स्थित है तिरुमला की साथ पहाडियों को भगवान विश्णु के साथ सिरोग की उपादी दी गई है मंदिर के असपर अद्बुत घटनाएं होती हैं जिसके चलते स्थान को धर्ति का वैंकुट भी का जाता है तिरुबति वाला जी का वास्तुविक नाम श्री वैंकेटेश्वर्ट स्वामी है जो स्वयम भगवान विश्णु है धार्मिक मानेताओं के मुताबिक भगवान श्री वैंकेटेश्वर्ट अपनी पद्मावति के सार्थ तिरुमला में निवास करते हैं ऐसा कहा जाता है जो भी सच्ची भक्त मन से भगवान वैंके जो मुदुशिया अपने बालों का दान करता है उसे देवी लक्षमी की क्रिपा प्राप्त होती है। मुंडन संस्कार जो यहां पर होता है वो जन्म के बाद प्रथम एक वर्ष के अंदर करा दिया जाता है। साथी हिंदों में कहा जाता कि कोई मनफ पूरी होने पर मुंडन करवा जाता है। ओटा देगी नाडू के तिरुत गामी इस्थल पर बड़ी संक्य में महला है, अपने मनत पूरी हो जाने के बाद मुंडन करवाती है। तिरुपति बालाजी मंदिर में बालों के दान के बारे में कहा जाता है कि यहां पर देवी माता की कृपा प्राप्त होती है, साती सारी परिशानिये खत्म हो जाती हैं, जो वेक्ति अपने मंद से सभी पापों और बुराईयों को यहां छोड़ जाता है, उसके सभी दुख देवी लक्षमी खत्म कर देती, इसलिए यहां सभी बुराईयों पापों के रूप में लोग अपने बाल छोड़ जाते हैं, ताकि भगवान विश्णू और देवी लक्षमी उन पर प्रसंद रहें, तिरुपति मंदि में परती दिन करीब 20,000 भक्तियां अपने बाल दान करके जाते हैं, वहीं इस कारे को संपन करने के लिए मंदिर परिसे में करीब 600 नाईयों को भी रखा गया है, माला जाता है कि यहां बस जितनी कीमत के बाल दान करते हैं, भगवान उससे दस गुना जादा कीमत आपको धन के रूपे नोटाते हैं, कहते हैं कि जो भी मनुश का एक पहाड बन गया था, उस पहाड पर रोजाना एक गाया आया करती थी और दूद दे कर चली जाती थी, जब गाय के माली को इस बारे में पता चला तो वह बहुत नाराज हुआ और उसने को लाडी से गाय कावद कर ड़ा, इस हमले के दौनान बाला जी के सिर पर भी चो हो गया, और बाला जी ने अपनी मा से कहा कि मा बाल तो शरीर की सुनदाता को बढ़ाते हैं और आपने मेरे लिए उनका त्याग कर दिया, आज से जो भी मेरे लिए अपने बालों का त्याग करेगा, उसकी हर इच्छा पूरी की जाएगी, तब से भक्त अपने बालों को ब किलादरी हिल्स हैं जिस पर नीला देवी का भी मन्देश स्थित हैं। फिर उन्हें कैटरिंग के अंसार वेफसाइट पर बेचे जाता है। बालों के उनलाइन निलामी तिरुमला तिरुपती देव स्थानम द्वारायोजित की जाती है। दान किये गए बालों को ई निलामी से करोर रुपए मिलते हैं। तिरुपती बैलाजी मंदिर में दान किये गए बाल अंतिराश्टे बजारों में बेचे जाते हैं। इसा कहा जाता है कि भगवान वेंगे टेश्वा स्वामी की मूर्थी पर बाल लगे है, जो असली है। यह बाल कभी बिव उलचते ही नहीं और हमेशा मुलायम रहते हैं। ऐसा कहा जाता है कि यह भगवान खुद विराजमान है, जब मंदिर के हम गर्व ग्रह में प्रविश करते हैं, तो ऐसा लगेगा आपको कि भगवान शिव एंकि टेश्वर की मूर्ति गर्व ग्रह के मद्ध में है, लेकिन आप जैसे ही गर्व ग्रह के बहार आएंगे तो च समहाईत हैं, जिसकी वज़े से शिव एंकिटेश्वर स्वामी को स्त्री और पुरिष दोनों के वस्त्र पहनाने की परंपरा है, तिरुपत्ति बाला जी मंदिर में भगवान वेंकिटेश्वर की प्रतिमा आलोकिक है, यह विशेश एक ही पत्तर से बनी हुई है, और इतन स्वामी के मंदिर से 23 किलोमीटर की दूर पर एक गाउ है, जहां गाउवालों के अलावा कोई बहारी वेक्ति प्रवेश्ट नहीं कर सकता, इस गाउव के लोग बहुत ही अनुशासी थे और नियमों का पालंग करके अपनी जीवी का व्यतीत करते हैं, मंदिर बे चड़ाय स्वामी मंदिर में एक दिया हमेशा जलता रहता है और सबसे चोकने वाली वात यह है दोस्तों कि इस दीपक में कभी भी तेल ये घी नहीं डाला जाता यहां तक कि यह पता नहीं है कि दीपक को सबसे पहले किस ने और कप प्रजुलित किया था भगवान वैंकेटेश की प्रतिमा पर पचाई कपूर लगाया जाता है यह कपूर किसी भी पत्थर पर लगाया जाता है तो पत्थर में कुछ समय में दरारे पर जाती लेकिन भगवान बालाजी की जो प्रतिमा है पर जो यह पचाई कपूर का कोई प्रभाब नहीं मंदिर का मुख द्वार के पर दाई तरफ एक चड़ी है इस चड़ी के बारे में कहा जाता है कि बालवस्ता में इस चड़ी से ही भगवान मेंगेटेश्वर की पिटाई की गई थी जिसके कारण उनकी टुड़ी पर चोट लग गई थी तब से आज तक की टुड़ी पर शु करने सुनाई देती है यह भी कहा जाता कि भगवान की प्रतीमा हमेशा नम रहती है अब दोस्तों मैं आपको तिरुपति बाला जी दर्शन टाइमिंग पहले बता देती हूं तो तिरुपति बाला जी मंदिर के दर्शन सुबह साड़े 6 वजे से शुरू हो जाते हैं रुपति बाला जी के दर्शन करने के भी कुछ नियम है दोस्तों नियम के अनुसार दर्शन करने से पहले आपको कपिल तीलत में स्नान करके कपिलेश्वर के दर्शन करना चाहिए फिर वैंकेटा चल परवत पर जाकर बाला जी के दर्शन करना चाहिए इसके बाद पदमा मंदिर के दर्शन नहीं करते तब तक आपको तिरुमला की यात्रा पूरी नहीं हो सकती है जब तक इस मंदिर के दर्शन नहीं किये जाते हैं तब तक आपकी यात्रा है इसको पूरा नहीं कहा जा सकता है तिरुपति मंदिर में जो प्रशाथ है दोस्तों वो लड़ों का प् इन लड़ू को बनाने की वीदी भी सबसे अलग है इने बनाने में बेशन, किश्मिश, मक्खन, काजू और इलाइची का इस्तमाल किया जाता है हर लड़ू का वजन 114 ग्राम होता है इन लड़ू को बनाने के लिए यहां के कारिगर 300 सार पुरानी वीदी का प्रयोग करते है लड़ू का निर्मार बालाजी मंदिर की रसोई में किया जाता है और इस रसोई को हम पोटू कहते है इन लड़ू की सबसे खास बात ही है कि अगर दोस्तों आप यहां से लड़ू ले जाकर घर में बना कर खाना चाहे तो आपको वो स्वार नहीं मिलेगा यह मंदिर का ही चमतकार है कि लाकों कोशिशों के बाद भी लड़ू लोग अपने घर में ऐसा नहीं बना पाते का काफी कड़ा इंतजाम है इन लड़ू को यहां से ले जाने के लिए आपको एक सुरक्षा दाएरे से उकर गुजरना पड़ता है जिसमें सुरक्षा कोड और बायोमेट्रिक विवरण शामिल होता है कि रुपति बाला जी मंदिर में दोस्तों जैसे कि मैंने आपको पहले बताया कि बाल का दान करना या मूंडन करवाना होता है यहां पर बालों के दान के बारे में जैसे कि मनुष के जितने भी परशानियां होती है और उनके जीवन में जितनी भी कटनाईयां आती है वह द अगर आप सूज रहों कि मंदर में केवल पूरुषी अपने बाल कटवाते हैं तो आप बिल्कूल गलत हैं यहाँ बच्चों पुरुष्यों के साथ सद महलाई भी अपने बाल कटवाती हैं महलाई विधन प्रापती के लिए कई मन्नते मांगती हैं इच्छा पूरी होने पर अपने लंबे बालों का दान करती हैं, यहां पर मनुष अपने बालों के रुपे अपने सारे पाप और बुराया मंदीर में छोड़ जाता है, तता उसके सभी दुख देवी लक्षमी मता हर लेती हैं, इस मंदीर में रोजाना करीब 20,000 लोग अपने बाल दान करनी के लिए और ऐसी मानियता है कि यहां पर लोग आकर अपनी मन्नत मांगते हैं और जब उनकी मन्नते पूरी हो जाती है, तो वह यहां आकर अपने बाल दान कर देते हैं, तो कुछ नियम है, कुछ कानून बनाए गए हैं, टेंपिल के रूल्स हैं, वो मैं आपको पहले बता देती हू और यह नियम जो है बाला जी के दर्शन नियम 2022 में आते हैं, जैसे कि मंदिर परिसर में या उसके आसपा जूते चपल नहीं पहनने चाहिए, मंदिर के अंदर कभी भी डंडवत प्रणाम ना करें, तिरुपति बाला जी मंदिर में दिये गए प्रसाथ को कभी भी जमीन प दात का सेवन और धूप्रपान नहीं करना चाहिए मंदिर परिसर के अंदर हैल में टोपी पगली पहने अब मैं आपको यह बताऊंगो कि यहां कैसे पहुचा जाए तो तिरुपति बाला जी मंदिर में आने के लिए आप खुद अपने वहां से आ सकते बस ट्रेन और हवाई जहां से तिरुपति आ रहे हैं तो तो आपको यहां एक छोटा सा हवाई अड़ा है जहां से हैदरबाद और दिल्ली के लिए सीदी उडान मिलती है अब पहले अपने शहरते दिल्ली हिदरबाद आईये और वहां से तिरुपति जाईए हवाई एडे से आप सब्सक्राइब अगर अपने शहर से तिरुपती रेल से आना चाहते हैं तो आप बैंगलोर चेन्या और हैं इसके बाद यहां से आपको तिरुपती के लिए अलग ट्रेन से सफर करना पड़े यदि आप लोकल ट्रेन में है तो तिरुपती उतर जाये अन्य था आप रेनी गुटा जंक्शन उतर सकते हैं यह तिरुपती से 10 किलो मीटर दूर है और यहां से ट्रेन के ज्यादा विकल मौझूर है अब दोस्तों मैं आपको यह बतातू कि तिरुपती बाला जी कौन से तो तिरुपती बाला जी मंदिर में रोजाना 250,000-1,000,000 लोग दर्शन करते हैं ऐसे में काफी वीड होना जायज ही है सामाने दर्शन करने वालों को करीब 1-3 दिन का समय लगता है भीड ज्यादा होने पर इससे भी ज्यादा समय लग सकता है अगर आप भीड से बचना चा जाते हैं तो आप उनलाइन बुकिंग करवास कर स्पेशल एंट्री ले सकते हैं जिसमें आपको कम समय में दर्शन हो जाते हैं वी आईपी दर्शन की बुकिंग के लिए आप इनकी वेफसाइट www.https.httdsevasewaonline.com पर बुकिंग करें दोस्तों अगर आप तिरुपती बालाजी दर्शन करने के लिए जाते हैं तो आपको और वी स्थान घुमने चाहिए जो तिरुपती की यात्रा के दौरान पढ़ते हैं तिरुपती यात्रा के दौरान आज पास निमलिक स्थान और वैंकेटेश्वर प्राणी उध्याद तिरुपती बाले जी का मंदिर भारत का एक पवित्रती स्थाल है इसे सबसे अमीन मंदिरों में से एक भी कहा जा सकता है क्योंकि यहां पर काफी सारा दान आता है पूरे देश में आने वाले मंदिरों में दान की बात करें तो य जीवन में एक बार तिरुपति जाकर तिरुपति बाला जी के दर्शन जरूर करिएगा Thank you friends